सीमा का जो मुद्दा था उसको हल्का करना चाहते हैं। जिस लेडी को दो साल तक वीज़ा नहीं दिया उसको आपने अब वीज़ा क्यों दिया? ऐसा अंजू ने क्या कर दिया कि आपको उसे अब वीज़ा देना पड़ गया? आपने उसको गिफ्ट भी देना शुरू कर दिया, आपने पूरी मीडिया के सामने उसे दिखाना भी शुरू कर दिया, देखिए हमने अंजू को क्या क्या दिया है। पाकिस्तान मीडिया पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों के द्वारा हो रही हो। हो सकता है उस लड़की के ऊपर प्रेशर हो, अंजू के ऊपर बहुत प्रेशर हो सकता है, क्योंकि अंजू वहाँ पे वही बोलेगी वही करेगी जो वो चाहेंगे। ये साइकिल ही इसी तरीके से सोशल मीडिया के ऊपर चलाई जा रही है कि अब हनी ट्रैप बंद करो, अब उन लोगों को ट्रैप करो जो लोग हमारे देश के अंदर आर्मी के बैकग्राउंड से गरीब लोग हैं और अपने घर से फ्रस्ट्रेटेड हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Delhi Uptodate और मैं हूं आपके साथ विनायक कुमार। जिस तरह से भारत और पाकिस्तान के रिश्ते हैं ये सब आप बखूबी जानते हैं। अब जिस तरह से सीमा पाकिस्तान से चलकर भारत आई और भारत से चलकर अंजू गई, ये तमाम कहीं ना कहीं जो है कई सवाल इसमें खड़े होते हैं। अब इस चीज को लेकर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जाने माने प्राइवेट डिटेक्टिव संजीव देसवाल जी हैं। इनके साथ जुड़ते हैं, बातचीत करते हैं और इनके क्या विचार है वो आप सबके सामने रखते हैं। सर, सबसे पहले जिस तरह से सीमा जो है पाकिस्तान से भारत आई, इस पे आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं, सबको पता ही है कि seema haider ने जो हमारे देश के अंदर अवैध तरीके से घुसपैठ की है वो इलीगल एक्टिविटी में आती है और उसके अगेंस्ट ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। एटीएस अपनी कार्रवाई कर रही है और भी खुफिया एजेंसी अपनी कार्रवाई कर रही है। और हमें ऐसा लगता है कि जितनी भी उसने यहाँ पे मूवमेंट्स की हैं वो सारी सस्पिशियस मूवमेंट है और उसके अकॉर्डिंग हमें लगता है कि हो सकता है वो कोई स्पाई हो।
तो आपको लगता है, लेकिन, अ, लोग जो है वो कह रहे हैं कि वो सचिन के प्यार में यहाँ आई है, वो अपने प्यार को पाने आई है, तो क्या आप इस बात में जो है आपको सच्चाई लगती है?
देखो, जब हम प्यार की बात करते हैं तो हमें समझना होगा कि प्यार जब भी कोई किसी से करता है तो वो उसके स्टेटस को, उसकी पर्सनैलिटी को, उसके फाइनेंस बैकग्राउंड को, उसके एजुकेशन को, उसके परिवार को, इन सब चीज़ों को तो देखता ही है। और ख़ासकर जब लड़की शादी करती है तो कोशिश करती है कि लड़की ऐसे इंसान से शादी करे जिसका फाइनेंशियल स्टेटस तो कुछ अच्छा हो। यहाँ पे कोई भी चीज़ मैच नहीं करती है। और जब हम प्यार की बात करते हैं तो हमें समझना होगा कि प्यार ये बहुत ही अपने आप में एक बहुत ऐसा शब्द है जिसके अंदर बहुत कुछ छुपा हुआ है। आप अपने हस्बैंड को, जिस हस्बैंड ने दो बच्चे होते हुए अपनी वाइफ को छोड़ा इस सीमा के पीछे, आप उस हस्बैंड को जिस हस्बैंड ने आपके लिए दुबई में नौकरी करने गया और वहाँ से सत्तर अस्सी हज़ार आपको पैसे भेज रहा है, ऐसे इंसान को छोड़ के आप ये दावा करती हैं कि हमारे देश में सचिन से इतनी मोहब्बत करती हैं कि उस इंसान को छोड़ सकती हैं और यहाँ आ जाती हैं। अब ये सारी चीज़ें अगर हम देखें तो हमें बड़ा हैरानगी होती है कि ये मोहब्बत हो सकती है, क्योंकि इस मोहब्बत के पीछे कहीं ना कहीं कुछ कनिंग नेचर है, कुछ ऐसा छुपा हुआ है शातिरपन जो अभी एटीएस और खुफिया एजेंसी कहते हैं उजागर करेंगी।
लेकिन सर लोग तो कहते हैं कि प्यार अंधा होता है, तो ऐसा नहीं दिख रहा आपको?
देखो, प्यार अंधा होता है, लेकिन इतना भी अंधा नहीं होता कि दो आंखें होते हुए ये भी ना दिखे कि जिसने मुझसे मोहब्बत की और जिससे मैंने चार बच्चे पैदा किए और जिस इंसान ने मेरे लिए दुबई जाके नौकरी की, उस इंसान को छोड़ के मैं सचिन जैसे इंसान से प्यार करूं। सचिन के यहाँ कोई जहाज़ नहीं चल रहा है हमारे देश के अंदर, कोई बहुत बड़ा बिजनेस फाइनेंस कहते हैं बैकग्राउंड नहीं है कि जिसके पीछे कोई लेडी चार बच्चों को लेके अपने पर, देश को छोड़ के, देश को दगा दे के, अपने पति को दगा दे के यहाँ चली आएगी। इसलिए हमें ऐसा लगता है कि इसके पीछे कुछ और वजह है।
लेकिन सर अगर सीमा अगर किसी मकसद को अंजाम देने के लिए भारत में आई है तो वो चार बच्चों को साथ क्यों लेकर आएगी?
देखिए, चार बच्चे कहते हैं हर आ, मीडिया में ये हैरान है, सब जानना चाहते हैं भाई चार बच्चे लेके कोई क्यों आएगा।
जी।
चार बच्चे इसलिए लेके आए जाते हैं क्योंकि सिंपैथिक कहते हैं जो आपका कार्ड है वो तभी आप खेल पाएंगे जब आपके साथ चार बच्चे होंगे। अब देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं कि सीमा हमारे देश में अवैध तरीके से आती है, चार बच्चे लेके आती है और हम उसको दो मिनट छुपे होने के बावजूद जब पकड़ते हैं तो मात्र दो दिन में उसे जमानत दे देते हैं। दो दिन में जमानत देने की वजह यही थी, ये चार बच्चे सिंपैथी कार्ड।
लेकिन सीमा ने जो है भारत में आते ही धर्म परिवर्तन कर लिया, वो अल्लाह से राम राम करने लगी, इस पे क्या कहेंगे? क्या वाकई में उसके बाद जो है सचिन के परिवार के साथ घुल मिल के रहना, धर्म बदलना, तो ये तो किसी जासूस का काम नहीं हो सकता?
नहीं नहीं, यही जासूस का काम है कि जहाँ पे वो जाएगा वहाँ पे सेटल करेगा अपने आप को, वहाँ पे दिल, लोगों के दिलों में जगह बनाएगा।
अच्छा।
अब आप किसी के दिल में अगर जगह बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको वहाँ के रीति रिवाजों को तो अपनाना ही पड़ेगा, वहाँ की लैंग्वेज को भी अपनाना पड़ेगा। और आप ये खुद देखिए कि एक इंसान जहाँ जिस जगह पैदा हुआ है, जिस धरती पे पैदा हुआ है, वो सिंध है। सिंध बलूचिस्तान में लड़की जो पैदा हुई है seema haider, वहाँ भाषा बोली जाती है सिंधी, अरबी, उर्दू। और ऐसा इंसान जब हमारे देश में आता है तो कितनी जल्दी वो जहाँ अल्लाह अकबर के नारे लगते हो, यहाँ पे आके वो हिंदुस्तान जिंदाबाद, जय श्री राम, उसके बच्चे जय हिंदुस्तान, हिंदुस्तान की कसम, इस तरीके की बातें करनी शुरू कर देते हैं। तो यही तो हैरान करने वाली बात है कि वो कितने ट्रेंड कहते हैं लेडी है जिसने इतनी जल्दी सिर्फ दो महीने के अंदर हर इंसान को समझा दिया कि मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ, तुम्हारे देश के लिए हूँ, मैं हिंदू, असली हिंदू तो मैं ही हूँ। तो ये चीज़ समझनी होंगी। अगर हम ये चीज़ें नहीं समझेंगे और हम सिर्फ दिमाग से नहीं सोच के दिल से सोचेंगे तो हमें कहीं ना कहीं नुकसान हो सकता है बहुत बड़ा।
उसका आरोप है कि वो जो है पिछले दो सालों से वीज़ा के लिए अप्लाई कर रही थी, लेकिन उसे मिला नहीं, तब जाके जो है उसने ये कदम उठाए।
नहीं, देखो, ये तो इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है। मैंने हमेशा हर मीडिया चैनल में ये बोला है कि अगर उसने वीज़ा अप्लाई किया था और उसे वीज़ा नहीं मिला तो उसने अगर ये तरीका अपनाया तो फिर भी हम कहीं हमें शक पैदा होता है कि क्या वो जासूस है भी या नहीं। लेकिन अगर उसने वीज़ा अप्लाई किया ही नहीं, जहाँ तक हमें खबर मिल रही है कि उसने कभी वीज़ा अप्लाई नहीं किया था, उसने ये झूठ बोला है यहाँ पर मीडिया चैनल्स को कि मैंने वीज़ा अप्लाई किया था, उसने कभी वीज़ा अप्लाई नहीं किया।
अच्छा।
आप ये देखिए ना कि इसी क्रोनोलॉजी को अगर आप समझते हैं कि अब अंजू हमारे देश से चल जाती है, वीज़ा लेके जाती है, उसको दो साल से कहते हैं पाकिस्तान वीज़ा नहीं देता।
अच्छा।
और दो साल से जो पाकिस्तान उसको वीज़ा नहीं दे रहा, वो ऐसा अंजू क्या करती है कि जब ये seema haider पकड़ी जाती है तब उसको वीज़ा दे दिया जाता है, और जब seema haider पकड़ी जाती है तो हमारे देश को थ्रेट करने के लिए वो वहाँ के हिंदुओं पे, वहाँ के मंदिरों पे अटैक करना शुरू कर देते हैं। और जब लगता है कि उनसे उनका इस तरीके से भी काम नहीं चलेगा, पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा नहीं हो पा रहा है और हम seema haider की बहुत अच्छी इन्वेस्टिगेशन करने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर वो उसी लड़की को जिसको दो साल से वीज़ा नहीं दे रहे थे उसको इमीडिएटली वीज़ा देते हैं, अपने देश में बुलाते हैं। अंजू यहाँ ये कह के जाती है कि मैं सिर्फ अपने फ्रेंड से मिलने जा रही हूँ, जबकि वहाँ पे उसका निकाह होता है, उसको बड़ी-बड़ी गिफ्ट दी जाती हैं और उसको इस तरीके के प्रलोभन दिए जाते हैं, जिन प्रलोभन, जिन लालच की वजह से वो कोशिश ये कर रहे हैं कि हमारे देश में आईएसआई के द्वारा जितने भी कहते हैं बच्चियों को या महिलाओं को उन्होंने ट्रैप कर रखा है, उनको एक मैसेज दे सकें कि देखो हमारे देश में जब अंजू आई तो हमने उसको कितनी गिफ्ट दी, हमने कितना प्यार दिया, जबकि हमारी बच्चियों को, हमारी महिलाओं को ये नहीं पता कि ये वही पाकिस्तान देश है जो हमारे को 50 साल से कष्ट दे रहा है। आतंकवाद यहाँ कंटिन्यू हो रहा है, इतने आतंकवादी मारे जा रहे हैं, इतने स्लीपर सेल पकड़े जा रहे हैं, आगे भी पकड़े जाएंगे। 15 अगस्त आने वाली है, इलेक्शन हमारे देश में आने वाले हैं। 2000, जब से कहते हैं मोदी जी आए हैं तब से हमारे देश में बम ब्लास्टिंग होनी बंद हो गई है। इतना कहते हैं हमारी सरकार मजबूत है, तो हमारे देश में अस्थिरता फैलाने के लिए, ये सब चीज़ें करने के लिए वो बहुत बुरी तरह बिलख रहे हैं, बिलबिला रहे हैं कि कैसे भी कहते हैं इनके देश में कहते हैं ऐसी हरकतें करी जाएं जिससे देश एक बर्बाद हो जाए। और पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि देखो हमने अंजू के लिए क्या किया। अरे अंजू के लिए जिस आदमी ने 40 लाख रुपए का फ्लैट दिया, क्या उस इंसान ने उस भिखमंगे देश के लिए जो ऋण लेके जीवन जी रहा है, पूरा देश जो लोन के ऊपर चल रहा है, क्या उस देश में उसने उस लोन को मिटाने के लिए या कम करने के लिए कोई पैसा दिया? वहाँ कोई मदद, मदद नहीं की उसने।
सबसे बड़ी सवाल और सबसे बड़ा खुलासा जो है Delhi Uptodate पे हम कर रहे हैं। देखिए किस तरह से जो है अंजू जो फातिमा बन गई है, उसे पिछले दो सालों से पाकिस्तान का वीजा नहीं मिल रहा था, लेकिन जैसे ही seema haider यहां भारत में पहुंचती है उसके बाद अंजू को पाकिस्तान के लिए वीजा मिल जाता है। सर, इसके पीछे कहीं आईएसआई का हाथ तो नहीं? क्या समझ रहे कि seema haider जो भारत में आई है और अंजू पाकिस्तान गई है, पाकिस्तानी जो पूरा सब कुछ दिखा रहे, गिफ्ट देना, उसे सराखों पे बिठाना, तो ये कहीं, अ, सीमा के मुद्दे से भटकाने का काम तो नहीं?
इस पे दोनों बातें हैं, कहते हैं सही हैं कि वो सीमा का जो मुद्दा था उसको हल्का करना चाहते हैं और साथ में पूरी दुनिया के अंदर ये मैसेज देना चाहते हैं कि देखिए हिंदुस्तान में एक लड़की प्यार करने की वजह से सी-, आ, चली गई और जब प्यार करने की वजह से गई तो देखिए उसके साथ देश ने क्या किया।
जी।
और हमारे यहाँ एक लड़की अगर आई, ये नहीं देख रहे हैं कि वो जो लड़की प्यार के नाम पे आई थी वो अवैध तरीके से हमारे देश के अंदर आई थी, लेकिन अंजू यहाँ से वीज़ा लेके गई है। ये अलग बात है कि आपने दो साल से उसको वीज़ा नहीं दिया और आपने अब वीज़ा दिया। अब आपने वीज़ा इसलिए दिया है क्योंकि आप पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा करना चाहते हैं कि देखिए हमारे यहाँ पे कोई लड़की आती है तो हम कितनी मोहब्बत दिखाते हैं। अरे भाई, आपके पास लीगल गई है और वो यहाँ से शादी करने गई ही नहीं थी, आपने उसका निकाह करवा दिया, उसका तो यहाँ तलाक भी नहीं हुआ, उसके तो यहाँ बच्चे हैं, आपने निकाह कैसे करवा दिया? अगर आप इतने ही सही थे, पाकिस्तान अगर इतना ही सही था और वहाँ की सरकार इतनी समझदार थी, तो वो बोलती ठीक है आप वापस जाओ, उससे तलाक लो, उसके बाद आओ हम आपका निकाह करवाएंगे। तो एक बात समझ में आती है। उन्होंने तुरंत तुरंत जितनी जैसी वो लेडी मिलने आती है अपने दोस्त से, रसुल्ला मुसल्ला क्या नाम है उसका, नसरुल्ला, नसरुल्ला से जैसे वो मिलने चाहती हैं, मिलने जाती है, वहाँ पे निकाह हो जाता है, वहाँ पे बढ़िया बढ़िया प्री वेडिंग के शूट होने शुरू हो जाते हैं।
नसरुल्लाह जी,
हमें ऐसा भी हो सकता है कि ये जो सारी हरकतें हों ये पाकिस्तान मीडिया, पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों के द्वारा हो रही हों। हो सकता है उस लड़की के ऊपर प्रेशर हो, अंजू के ऊपर बहुत प्रेशर हो सकता है, क्योंकि अंजू वहाँ पे वही बोलेगी वही करेगी जो वो चाहेंगे। हमारे देश में महिलाओं का जैसे कहते हैं आ, सम्मान किया जाता है, वो ऐसा नहीं कर सकते कि हमारे देश में एक इलीगल लेडी कहते हैं एंट्री करती है, उसके बावजूद भी हम उसको दो महीने छुपने के बावजूद भी हम उसको इमीडिएटली बेल दे देते हैं।
ऐसे में हम एक चीज और नहीं भूल सकते, जिस तरह से भारतीय सेना का एक विमान पाकिस्तान में जब गिरा था, उस टाइम इन्होंने भारतीय सेना के उस जवान के साथ किस तरह से बदसलूकी की थी, और आज के समय में ये अंजू को अगर इस तरह से सराखों पे बिठा के रखते हैं तो ये पाकिस्तान की दोगला नीति नहीं है।
बबरता की थी, बिल्कुल बबरता की थी। उनकी ये दोगली नीति साफ नज़र भी आ रही है। उसी एक दोगली नीति में सबसे बड़ी बात है कि आपने जिस लेडी को दो साल तक वीज़ा नहीं दिया उसको आपने अब वीज़ा क्यों दिया? ऐसा अंजू ने क्या कर दिया कि आपको उसे अब वीज़ा देना पड़ गया? और सबसे बड़ी बात है, आपने वीज़ा दिया इज़ ओके, वो मिलने गई थी, आपने उसका निकाह भी करवा दिया, चलिए निकाह भी करा दिया तब भी ठीक है, आपने उसको गिफ्ट भी देना शुरू कर दिया, आपने पूरी मीडिया के सामने उसे दिखाना भी शुरू कर दिया, देखिए हमने अंजू को क्या क्या दिया है। ये सारी चीज़ें क्या है भाई?
नौकरियां तक की ऑफर की जा रही है अभी।
उस देश में उनके अपने लोगों की नौकरियां नहीं है, वो अंजू को नौकरी दे रहे हैं।
हाँ।
तो ये समझना होगा कि उसने एक लेडी को अपने बच्चों से दूर कर दिया, उस देश ने अंजू को अपने बच्चों से दूर किया, अपने पति से दूर किया, वहाँ पे निकाह करवा दिया, पता नहीं वहाँ कितनी मजबूरियाँ होंगी उसके बाद। जिस दिन अंजू इस देश में वापस आएगी और पंद्रह दिन के बाद अपने बयान देगी, वो बयान हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे कि वो क्या कह रही है। लेकिन अभी वहाँ से वो क्या बोल रही है वो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि उसके पीछे कहीं ना कहीं ISI, खुफिया एजेंसी जो पाकिस्तान की हैं, उन सबका प्रेशर होगा।
क्या लगता है आपको कि जिस तरह से अब अंजू के ऊपर तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं, ऐसे में क्या अंजू पाकिस्तान से भारत वापस आएगी?
अभी इसमें संशय है, अभी इसमें पूरा शक है कि वो आएगी या नहीं आएगी, क्योंकि वो काफ़ी टाइम से बोल रही है कि मैं आने वाली हूँ, मैं आने वाली हूँ, लेकिन अभी तक तो नहीं आई है। और उसको वीज़ा कितने दिन का ग्रांट हुआ है, वीज़ा मेरे ख्याल से अगस्त में ख़त्म होने वाला है, उसके बाद उसका वीज़ा की अवधि कैसे बढ़ेगी, क्या वहीं की नागरिकता नागरिकता दे देंगे, ये सारी चीज़ें आने वाले समय में साफ दिखेंगी। उससे काफ़ी क्लियर हो जाएगा कि पाकिस्तान किस तरीके से सोच रहा है और क्या प्रोपेगेंडा करना चाहता है।
तो देखिए, अभी जो है सबसे बड़ा सवाल यही बना हुआ है कि 15 अगस्त भी है भारत के अंदर, उसके बाद जो है भारत में चुनाव होने वाले हैं 2024 में, 2025 में। सर, चुनाव भी होने वाले हैं भारत में, और इस तरह से हरकतें होना एक देश की, जब हम जानते हैं कि हमारे संबंध उनके साथ अच्छे नहीं हैं, और इस तरह की गतिविधियां होना, इसे आप अपने नजरिया से किस तरह देखते हैं?
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं, एक आ, सवाल बड़ा उठा करता था कि जब seema haider ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है तो वो हमारे देश में कैसे किसी आर्मी इंटेलिजेंस से कहते हैं इंफॉर्मेशन गैदर कर लेगी या इंफॉर्मेशन निकाल लेगी।
जी। हम्म।
लोगों को ये समझना चाहिए कि इन्वेस्टिगेशन के अंदर जो इंसान का प्रोफाइल होता है उस प्रोफाइल के अकॉर्डिंग उससे इंफॉर्मेशन निकलवाई जाती है।
जी।
मान लीजिए कि वो लेडी अगर ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है लेकिन सुंदर तो है, उम्र ज़्यादा तो नहीं है, ऐसी लेडी को लोगों को अगर पता ही नहीं चलता वो पाकिस्तानी है तो वो क्या करती।
हम्म।
जेवर एयरपोर्ट हमारा वहाँ पे शुरू होने वाला है, पंद्रह अगस्त आने वाली है, इलेक्शंस आने वाले हैं, ऐसे टाइम पे जो नीचे के कहते हैं कर्मचारी होते हैं, जिसे हम कहते हैं फोर्थ ग्रेड कहते हैं, एम्प्लॉयज़ बोलते हैं, उन लोगों से मिलजुल के उनको अपने हनी ट्रैप में लेके उनसे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेके अपने हैंडलर्स को दे सकती थी।
जी।
और उन लोगों को हैंडलर्स को अगर इन्फॉर्मेशन देती तो वो कोई प्लान कर सकते थे, क्या कहते हैं हमारे देश में प्रॉब्लम पैदा करने की। तो ये समझना चाहिए कि इस तरीके की जो लड़कियां हैं, लेडीज़ हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, उनकी अलग कहते हैं इंपॉर्टेंस है, कम पढ़े लिखे हैं उनकी ज़्यादा कहते हैं अलग इंपॉर्टेंस है। ये इंपॉर्टेंस समझनी होगी।
सर, ऐसे में एक संदेह और जगता है कि जिस तरह से पाकिस्तान एक इस्लामिक कंट्री है, वहां पर उर्दू चलती है, सिंधी चलती है, लेकिन वो जो महिला चौथी पास है उसे इंग्लिश बहुत अच्छे से बोलना आता है, कंप्यूटर चलाना आता है, तो इसे आप किस तरह से देखते हैं?
जो शक हुआ, शक की कहते हैं जो बेस था वो यही था कि अगर आप बोलती हो मैं फिफ्थ पास हूँ तो आप तो कंप्यूटर यूज़ करती हो, कंप्यूटर तो हिंदी में यूज़ नहीं होता, इंग्लिश में यूज़ होता है।
जी। जी।
आप कहते हैं मोबाइल्स भी यूज़ करती हो, आप कहते हैं स्पेश, कहते हैं बढ़िया स्मार्टफोन भी यूज़ करती हो, पबजी भी खेलती हो, पबजी खेलने के लिए आपको अकाउंट भी कहीं बनाना होगा, वो भी इंग्लिश में बना हुआ, हिंदी में तो नहीं बनता। आप अपने हस्बैंड के कमाए हुए पैसे से प्रॉपर्टी बनाती हो, फिर उसको बेचती भी हो, उस पैसे से फिर आप कहते हैं दुबई होते हुए, नेपाल होते हुए हिंदुस्तान भी आती हो। ये सारी जो मूवमेंट्स हैं ये सस्पिशियस मूवमेंट हैं, ये इसी से शक पैदा होता है कि एक इंसान ऐसा चार बच्चों को लेके जब आ रहा है तो उसको कोई ना कोई पीछे से ग्राउंड सपोर्ट दे रहा था, क्योंकि चार बच्चों के साथ इतना बड़ा ट्रैवल करना, इस तरीके से आना, नेपाल में कई दिन रहना विदाउट सपोर्ट बहुत मुश्किल है।
जी।
तो इसलिए बार बार लगता है कि वो जासूस हो सकती है। अब वो है या नहीं, ये तो कहते हैं हमारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बाद में बता ही देंगी। अगर वो जासूस नहीं भी है तो भी उसने हमारे देश के अंदर आधार कार्ड बनाया, वो गलत था। हमारे देश के अंदर उसने अवैध तरीके से एंट्री करी, वो अपने आप में गलत थी। उसने अपने बच्चों का धर्मांतरण करवाने की कोशिश करी, उनको हिंदू हिंदू करना शुरू किया, वो गलत था। इन सब कहते हैं सेक्शंस के अंदर अच्छी खासी सज़ा है, उसको सज़ा दी जाए। उसको जब सज़ा भुगत ले, अपने देश जाए, वहाँ से अपने कहते हैं हाँ, गुलाम हैदर से कहते हैं अपना ले तलाक, उसके बाद वापस वीज़ा लेके आए, शादी करें, कैसे भी रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
लेकिन सर ये भी देखा जा रहा है कि सीमा के जो भाई हैं वो पाकिस्तान आर्मी में हैं, उसके जो चाचा हैं वो भी पाकिस्तान आर्मी में हैं, और ऐसे में जब सीमा यहाँ आती है उसको सपोर्ट मिलता है सचिन का, सचिन नेपाल जाता है, उसके बाद यहाँ आती है, क्या सचिन भी इतना ही दोषी माना जाएगा इस केस में?
सचिन इसमें बराबर का दोषी है। सचिन को सब पता था कि वो एक पाकिस्तानी महिला को लेके आ रहा है। सचिन को ये पता था कि जिस पाकिस्तानी महिला को लेकर आ रहा है उसके चार बच्चे हैं और उसका अपने हस्बैंड से तलाक नहीं हुआ है। सचिन उससे शादी करने की बात करता है बिना उसको जब ये पता है कि उसका तलाक ही नहीं हो तो शादी कैसे करना चाह रहा है वो, उसके आधार कार्ड कैसे बनवा रहा है। तो सचिन और वो दोनों बराबर के कहते हैं इसमें गुनाहगार हैं और इसलिए उन दोनों के ऊपर वन ट्वेंटी बी सेक्शन इसलिए लगा है क्योंकि उन लोगों ने मिलजुल के ये काम किया है। तो जो सज़ा कहते हैं उस लेडी को होगी, सचिन को भी उसी तक, तकरीबन वही सज़ा होनी चाहिए।
अभी एक और केस आपने सुना होगा, जयपुर की लड़की जो है वो भी किस तरह से इन केसों को देखकर इंस्पायर होती है और वो भी जो है पाकिस्तान जाने की जिद करती है। हालांकि गनीमत है सीआईएसएफ का जिन्होंने एयरपोर्ट पर उसे रोक दिया। क्या कहेंगे इस पे?
मैं यही बात कहना चाहता हूँ ना कि ये जो स्ट्रेटेजी है ये दो चार साल में नहीं बनती, ये कई सालों से बन रही है। जैसे जैसे कहते हैं आपके गैजेट्स अपडेट होते जा रहे हैं, ऐसे ऐसे आपकी स्ट्रेटेजी भी अपडेट होती जा रही है। पहले सोशल मीडिया पे कहते हैं ISI का काम ये होता था कि जो आर्मी इंटेलिजेंस के लोग हैं या आर्मी पर्सन्स हैं या पुलिस के लोग हैं, उनको हनी ट्रैप में फंसाकर उनसे इंफॉर्मेशन निकल जाए। लेकिन अब उन्हें लगा कि इस तरीके में अब जान नहीं रही, लोग पकड़े जाने लगे हैं, उनके कहते हैं खुलासे होने लगे कि हनी ट्रैप ऐसे होता है, तो आर्मी पर्सन स्मार्ट हो गए हैं और वो इस तरीके से ट्रैप में आएंगे नहीं। तो अब उन्होंने स्ट्रेटजी क्या बदली है कि यहाँ पे जो गरीब घर के लोग हैं या गरीब घर की महिलाएं या अपने घर से फ्रस्ट्रेटेड हैं या फिर उनके घर में कोई अच्छा खासा पैसा नहीं है या अपने हस्बैंड से या अपने फैमिली से कहते फ्रस्ट्रेटेड हैं, तो ऐसे लोगों को टारगेट करना और ख़ासकर उन लोगों को जिनका बैकग्राउंड आर्मी से या पुलिस से कहीं हो, जहाँ से कि मान लीजिए किसी को यहाँ पे आपने ट्रैप कर लिया, अंजू को ही ट्रैप कर लिया, अब अंजू के फैमिली में भी कुछ लोग आर्मी के अंदर हैं, तो अंजू को जब ट्रैप कर लिया, अंजू जब वहाँ जाएंगी, दो चार साल रहेंगी, तो नेचुरली ब्रेन वॉश होगा उसका अंजू का, फिर वो हमारे देश में भेजी जाएंगी, फिर वो देश में रह के यहाँ से इंफॉर्मेशन गैदर करेंगी और फिर वो वापस वहाँ हैंडलर्स को देंगी।
जी।
तो ये सारी जो साइकिल है, ये साइकिल ही इसी तरीके से सोशल मीडिया के ऊपर चलाई जा रही है कि अब हनी ट्रैप बंद करो, अब उन लोगों को ट्रैप करो जो लोग हमारे देश के अंदर आर्मी के बैकग्राउंड से गरीब लोग हैं और अपने घर से फ्रस्ट्रेटेड हैं।
एक सवाल और रहेगा सर, जिस तरह से आज के समय में सोशल मीडिया हर एक लोग चलाते हैं, हर एक दूसरा व्यक्ति कह लीजिए, वो भारत के अंदर जो है या पूरे दुनिया के अंदर वो लोग यूज़ करते हैं, लेकिन जिस तरह से अब इसे सोशल हथियार अगर कहे तो ये गलत नहीं होगा?
देखिए, हमेशा जब युद्ध की नीतियाँ बदलती रहती हैं वक्त के साथ साथ, पहले तलवारें चलती थीं, उसके बाद बम चलने लगे, अब कहते हैं आपके बायो कहते हैं केमिकल से हथियार हैं, कोरोना भी अपने आप में एक हथियार ही था, और अब ये जो सोशल मीडिया वार है और सोशल मीडिया के ऊपर जो फ्रॉड हो रहे हैं, ये सारे के सारे एक वही कहते हैं फाइटिंग है जो वक्त के साथ बदल रही है। क्योंकि अगर आप देखें तो सोशल मीडिया के ऊपर जितने फ्रॉड हो रहे हैं उसमें सबसे ज़्यादा पाकिस्तान और चाइना से ही ऑपरेट हो रहे हैं, क्योंकि वहाँ उन्हें कोई पकड़ नहीं सकता। सिम डाला और उसके बाद आपको कहते हैं फ्रॉड करने लगे। तो सोशल मीडिया पे अवेयरनेस बढ़ानी होगी, हमारी सरकारों को कहते हैं, हमारी गवर्नमेंट्स को बहुत सारे नियम और कहते हैं लॉ बनाने होंगे जिससे कि इस तरीके की एक्टिविटी ना हो। सोशल मीडिया पर जब अकाउंट खुले तो वो कई तरीके से क्रॉस चेक होना चाहिए, चाहे आधार से चेक हो, चाहे पैन से चेक हो, और उसके ऊपर नज़र होनी चाहिए खुफिया एजेंसीज की, जहाँ तक मैं समझता हूँ।
तो बहुत बहुत धन्यवाद। ये हमारे साथ संजीव देशवाल जी थे, जिन्होंने जो है तमाम जानकारी दी कि किस तरह से आईएसआई और पाकिस्तान का काम है किसी का माइंड वॉश करना, किसी भी लड़की को जो है जिस तरह से अंजू पाकिस्तान गई है उसे किस तरह से हथियार के रूप में यूज किया जाएगा, ये तमाम जानकारी। तो दर्शकों की जरूर इस डिबेट से जो है आंखें खुली होंगी और वो भी जो है सतर्क रहेंगे, सावधान रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। कैमरा जर्नलिस्ट एचडी के साथ मैं Vinayak Kumar, Delhi Uptodate.